हेलो दोस्तों, आ गई हूँ मैं आज आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चने की साग की रेसिपी लेकर के। तो ये मैंने साग जो है अपनी लाइफ में फ़र्स्ट टाइम खाया है और फ़र्स्ट टाइम ही मैंने इसको बनाया है और इतना ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुआ था कि शायद मैंने भी सोचा नहीं था कि इतनी ज़्यादा टेस्टी हमारा साग जो है बन के तैयार होगा। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना।
स्वागत है आप सभी का SWATI KI DESI RASOI में। तो फिर देर किस बात की है, बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो chane ka saag बनाने के लिए ये मैंने 50 ग्राम सोया लिया है, जिसको मैंने अच्छी तरीके से धो के कट कर लिया है और आधा किलो मैंने chane ka saag लिया है, जिसको अच्छी तरीके से धो लिया है और मैंने रफली इसको चॉप कर लिया है। और मैंने इसमें 600 ग्राम पालक लिया है। तो आप इन तीनों चीज़ों को मिलाकर ही बनाइएगा, आपका साग भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। तो चलिएगा फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। तो चलिएगा, इसके लिए मैंने एक कुकर ले लिया है। कुकर के अंदर हम साग और सोया और जो हमने पालक लिया है, इन तीनों चीज़ों को डाल देंगे। तो चलिएगा, मैंने एक एक करके सारी चीज़ों के इसके अंदर डाल दिया है। एक इंच अदरक के टुकड़े को कट करके डाल दिया है। पंद्रह से बीस हरी मिर्च को मैंने डाल दिया है इसके अंदर मोटा मोटा ही। तो चलिएगा, एक कटोरी दाल ली है ये मैंने उड़द की, आप चने की दाल भी ले सकते हैं। आधा कटोरी इसके अंदर पानी ऐड कर देंगे, एक चम्मच नमक ऐड कर देंगे। तो चलिएगा, लिड ढक के अब हम इसको तीन से चार विसिल के लिए पका लेते हैं। तो बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर ही आपको साग को पकाना है। तो देखिएगा, साग अच्छी तरीके से पक गया है और बिल्कुल ठंडा हो गया था कुकर, तभी मैंने इसको खोला है। तो चलिएगा, हमारा साग जो है अच्छी तरीके से गल गया है। तो मैंने एक रमचा लिया है जिसकी सहायता से मैं इसको अच्छी तरीके से घोट लूँगी। तो अगर आपके पास जो घोटने वाली आती है, अगर वो है जिसको रई कहते हैं, तो आप उससे भी इसको घोट सकते हैं। पर मेरे पास रई नहीं थी तो मैंने इस तरीके से इस रमचे से घुमाते हुए इसको अच्छी तरीके से मैंने सारे साग घोट लिया है। तो देखिएगा, मैंने बहुत ही ज़्यादा स्मूथ सा साग कर लिया है। इसी मैंने रमचे की सहायता से सारे साग को अच्छी तरीके से मैंने घोट लिया है। तो चलिएगा, इसको एक बर्तन में निकाल लिया है। तो हमारा कितना ही ज़्यादा क्रीमी से टेक्सचर का साग जो है उबल के तैयार है। तो मैंने ये 10 से 12 जो लाल वाली मिर्च आती है उनको बीच से तोड़ के रख लिया है। 30 से 35 लहसुन की कलियों को मैंने कट करके रख लिया है। दो मीडियम साइज़ की प्याज को कट करके रख लिया है। तो चलिएगा अब इसका छौंका लगा लेते हैं। तो छौंका लगाने के लिए मैंने एक कढ़ाई के अंदर एक रमचा तेल लिया है। तो चलिएगा अब इसके अंदर हम एक चम्मच जीरा ऐड कर देते हैं। तेल अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। तो एक इंच अदरक के टुकड़े को मैंने कट करके लिया है। आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं अगर आपको अच्छा नहीं लगता है तो। तो मैंने ये लाल वाली मिर्च ली है, जो सूखी वाली मिर्च आती है वो ऐड कर दी है। लहसुन की कलियों को कट करके ऐड कर दिया है। तो चलिए अगर लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको अच्छी तरीके से जब तक ये बिल्कुल गोल्डन नहीं हो जाता है तब तक हम इसको पका लेंगे।
अगर आप अदरक खाते हैं तो आप अदरक ज़रूर डालें, क्योंकि ठंड में अदरक खाना बहुत ही ज़्यादा हेल्थ के लिए बेनिफिशियल होता है। तो आप चाहें तो इसके अंदर अदरक स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और अगर आपको पसंद है तो आप इसके अंदर भर भर के लहसुन और अदरक तो ज़रूर डालें, क्योंकि लहसुन का इसके अंदर बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है और अदरक का भी। तो प्याज डाल के अच्छी तरीके से मैंने इसकी भुनाई कर ली है। तो प्याज को भी हमें ज़्यादा बिल्कुल कलर चेंज करके नहीं भूनना था। तो मैंने इसके अंदर वन फोर टी स्पून इसके अंदर मैंने हींग ऐड कर दी है। हींग से क्या होता है, ये अच्छी तरीके से डाइजेस्ट भी हो जाता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच मैंने इसके अंदर धनिया पाउडर डाल के अच्छी तरीके से पका लिया है। तो चलिएगा, अब जो हमारा साग हमने बना के रखा था वो हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो चलिएगा, अब इसको चला देते हैं। तो यकीन मानिएगा, ये साग आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। एक बार आप मेरे तरीके से बनाकर देखिएगा और जो जो मैंने मेज़रमेंट डाला है हर चीज़ का, आप भी उसी तरीके से डालिएगा। आपका साग बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा, बहुत हेल्दी भी है। अब वैसे भी ठंड आ गई है तो ठंड में तो हमें इस तरीके की चीज़ें खाने का बहुत ज़्यादा मन करता है और इस टाइम पे इसकी फ़सल भी बहुत ही ज़्यादा आती है। मार्केट में भी हमें बहुत ही ईजिली आराम से मिल जाता है। आप चाहे किसी भी शहर में रहते हो, आपको हर शहर में ये मिल जाएगा मार्केट में। तो चलिएगा, लिड ढक के मैंने इसको चार से पाँच मिनट के लिए और पका लिया था। तो हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा chane ka saag बन के तैयार हो गया है। तो आप भी इस तरीके से बनाइएगा, जिस तरीके से मैंने सारी चीज़ों का मेज़रमेंट लिया है उन्हीं सारी चीज़ों को आप डालिएगा, आपका साग भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। और बहुत से लोग कहते हैं कि chane ka saag कड़वा बन के तैयार होता है, तो बिल्कुल भी कड़वा नहीं बना है। अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो बिल्कुल भी कड़वा बन के तैयार नहीं होगा और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा और सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। अगर आपके घर में भी अचानक से मेहमान आ जाते हैं तो इस तरीके का साग बनाकर खिलाइएगा, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा और सभी आपकी तारीफ़ किए बिना तो बिल्कुल भी नहीं रुकेंगे। तो चलिएगा, मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है साग को। तो चलिएगा, अब इसके लिए एक तड़का तैयार कर लेते हैं। तो मैंने एक तड़के वाला पैन ले लिया है जिसमें मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया है। तो मैंने ये सरसों का तेल लिया है इसके छौंके के लिए। आधा चम्मच मैं इसके अंदर तेल डाल दूँगी। तो तेल अच्छी तरीके से चटकने के बाद मैंने इसके अंदर आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर दी है। तो चलिएगा, इसको मैंने अच्छी तरीके से पकाने के बाद तड़का लगा दिया है। तो ये इतना ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ना कि बहुत ही ज़्यादा हमें मतलब नेक्स्ट लेवल का टेस्ट आ जाता है अगर आप इस तरीके का तड़का लगा देंगे ऊपर से तो। तो वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर ज़रूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ सबसे पहले आप सभी के पास मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन पहुँच जाए। चलिएगा, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye and take care.